एक ड्रग डिलर पेसों के चक्कर में फर्च आता है यह पैसे उसे इंशॉरंस से मिलने वाले थे उसने किलर हायर किया पर इस किलर को as a collateral कुछ चाहिए था तो अपनी sister को collateral रख देता है अब आगे क्या होगा यह हम आज के हमारी मूवे किलर जो 2011 की एक thriller Hollywood मूवे में सकता है बार बारी चल रही थी उसके मदर ने उसे घर से बाहर निकाल दिया था तो अपने फादर के पास हो आ गया उसके वादर ने शारला नाम की लड़की से शादी कर ली थी क्रिस की sister डॉटी भी इनके साथ ही रहती है शारला पुछती है क्या तुम्हारे मदर ने फिर अगर उसने वह पैसे पे नहीं के तो उसका बॉस उसे मार डालेंगे एक्चॉल में क्रिस ड्रग डिलर था एंसल ने कभी भी इतने पैसे देखे नहीं थे तो उससे हो हेल्प नहीं कर सकते क्रिस कहता है कि मुझे सिर्फ थाउजन डॉलर देतो बागी का मैं इंदजाम कर लूँगा पर इतने भी पैसे एंसल के पास नहीं थे एंसल उसे पुछता है कि एक्चॉल में हुआ क्या था क्रिस ने कहा कि मेरे पास ड्रग्स थे और मदर ने वह चोरी कर लिया मदर और उसके बॉइफ्रेंड ने मिलकर इसे सेल कर दिया था अब जितने पैसे अपने कुछ भी सेल नहीं करने वाला क्रिस कहता है कि मैं पुलिस ऑफिसर को जानता जिसका नाम है जो यह अपने मेनलोगों का मारने का पान्टाइक तो इस वज़े से उस पर कोई भी शक नहीं करता मदर के नाम पर एक पॉलिसी है जिसकी वर्थ 50,000 डॉलर्स है इसकी नॉमिनी डॉटी है क्रिस की सिस्टर अगर वो मदर को मार डालते हैं तो इस पैसे उनकी हो जाएंगे एंसल इस बात को लेकर डर रहा था पर क्रिस कहता है कि जो एक प्रोफेशनल है वो सब कुछ ठीक कर देगा वो इस काम के 20,000 डॉलर्स लेगा और बाकि 30,000 डॉलर्स हम रख लेंगे एंसल ने कहा कि पैसों के 4 इसे पढ़ेंगे डॉटी, तुमारी स्टेप मदर, तुम और मैं इस बात के लिए भी क्रिस मान जाता है क्रिस ने कहा कि ये डॉटी के लिए भी सही होगा उसे कॉले जाना था और अब वो जा पाई कि ये जब दोनों गाड़ी में बात कर रहे थे तो डॉटी स्लीप वौकिंग करते होए बाहर आके वो थोड़ी से अबनॉर्मल टाइप थी और अब तक उसका कोई भी बॉइफरेंड नहीं था सब उसके लिए परिशान थे घर में आने के बाद डॉटी कहती है कि मदर को मारने का आईड़ा बहुत ही अच्छा है इसके बाद तो सोने के लिए चली के अब नेक से इन में किलर जो हमसे इंट्रोडूस वता है वो इनसे मिलने के लिए घर पर आया क्रीज और एंसल काम कर रहे थे तो डॉटी घर पर अकेली थी वो मूवी देखते हुए कराटे की प्रैक्टिस कर रहे थे जो कहता है कि अगर तुम जाहो तो मैं तुम्हें सिखा सकता हूँ अपने मिटिंग के बारे में उसने उसे बात की डॉटी उसे बात करने लगती है पुछते है क्या तुम टिवी में जैसे डिटेक्टिव दिखाए जाते है वैसा है कुछ काम करते हूँ जो ने कहा कि मैं एक्चॉल डिटेक्टिव हूँ वो क्यूरियस थी क्या जो ने कभी किसी को शूट किया है जो कहता है कि जिन लोगों को मैंने मारा है तुम उन्हें नहीं जान दी वो बहुत ही mysterious और dangerous था थोड़ी देर में Chris ने जो को call किया और हो कहता है कि हम ज़रा काम पर है तुम यहीं आकर हमसे बात करो वह आपर पर पीज़े एक शान जगा थी जहाँ पर वो बात कर सकते थे Chris कहता है कि मेरी मदर को मारना बहुत ही ज़रूरी है पर यह काम मैं नहीं कर सकता जो कहता है कि मुझे इन सब बातों में कोई भी interest नहीं है हम काम की बात करते हैं मैं जो भी काम करूँगा इसके मुझे 25,000 डॉलर्स लगेंगे Chris ने सर्फ 20,000 बोले थे तो एंसल को थोड़ी प्रॉलम थी पर फिर भी इस बात के लिए मान जाते है जो कहता है कि मुझे सारे वैसे एडवांस में चाहिए तुम तुमारी मदर का मुझे पुरा शेडूल दोगे और उसे के हिसाब से में उसे मार डालूँगा इस काम में मेरे कुछ रूल से अगर इन्वेस्टिकेशन हुई और पुलिस तुम पर शक करते है और इसमें अगर तुमने मेरा नाम ले लिया तो मैं सब लोगों को मार डालूँगा वो फिर अपना एडवांस मांग रहा था क्रिस कहता है कि मेरे पास कुछ भी एडवांस नहीं है एक्च्वल मैं मदर को मारने के बाद ही पॉलिसी के पैसे हमें मिलेंगे और हम वो तुम्हें पेक कर देंगे जो कहता है कि इस तरीके से मैं काम नहीं करता इसके बाद उब हो यहासे जाने लग जाता है और बाहर उसने डॉटी को खेलता हुआ देखा थोड़े टाइम में उसे लाइक करने लग गया था जो क्रीश से कहता है कि हम एक अलग डील कर सकते है जब तक काम नहीं हो जाता तब तक तुम्हारी सिस्टर तुम मुझे देतो ऐस अ कोलेटरल इसके बाद हो चला किया एंसर गहता है कि हमें उसकी क्या जुरुद है हम खुद मर्डर कर लेंगे क्रीश ने कहा कि हमसे छोड़ी छोड़ी चीज़े सही से हो नहीं पाती है और हम मर्डर क्या करेंगे इन्होंने इस बात पर थोड़ा से सोचा और दोनों मिलकर डॉटी को as a collateral रखने के लिए माँ जाते है इसके बाद हम शार्ला को देखते है शार्ला किसी और आदमे की साथ बाते कह रही थिया आज राध उसके साथ मिलने वाले थिया शार्ला को इस आदमे की साथ अफेट चल रहा था और उन दोनों के nude photos भी उसके पास थे थोड़ी देर में शारला से मिलने के लिए Dottie आ जाती है शारला को भी सारे plan के बारे में पता था उसे बता था कि Dottie को as a collateral रखा गया है वो Dottie से गयती है कि आज शाम हमारे यहाँ पर एक guest आने वाला है उसके लिए बहुत ही अच्छे से तुम ready हो जाना उसे नया address buy करने के लिए कुछ पैसे देती है शारला ने बुझा कि क्या तुमारा कभी कोई boyfriend था Dottie ने कहा कि जब मैं स्कूल में थे तो मेरा एक बहुत अच्छा friend था हमारा प्यार एक pure love था हमने कभी भी एक दूसरे को टेस्ट नहीं किया था थोड़ी दर में यहाँ पर एंसल भी आ गया और शारला एंसल से बात कर दिया उसने कहा कि Dottie को इन सब चीज़ों में कोई भी experience नहीं है वो कभी भी actual date पर नहीं के हम ऐसा कैसे कर सकते है एंसल को इस बात से जादा कुछ भी फरक नहीं पड़ा वो फिर जाकर Dottie के लिए एक अच्छा सा dress buy करते है ये dress Dottie ने एंसल को दिखा और वो कहती कि मुझे इसमें uncomfortable लग रहा है एंसल कहता है कि लड़कों को ऐसे dress बसन आती है Dottie पहनने के लिए मना करते है तो एंसल उस पर बहुत ही जादा घुसा आगया इन दोनों में जगड़ा बहुत ही बढ़ चुका था तब ही Chris घर पर आया वो Dottie को बचा लेता है उसे कहा कि उसे जो भी comfortable लगे यही उसे पहनना चाहिए शाम में जो घर पर आ जाता है तो सारे लोग घर से बहार निकल गए इसी के parallel में हम देखते है कि शारला का जिस आत्मी के साथ अफेश चल रहा था आज ज़रा तो उसके साथ एक मॉटेल में मिली जो के आने के बाद Dottie अपने रूम में जाकर रो रही थी उससे कहते है कि मैं बाहर नहीं आना चाहती है जो कहता है कि तुम्हें अपना जितना टाइम चाहिए उतना तुम ले सकती हो उसे comfortable feel कराने के लिए उसे एक story सुनाता है ये सुनने के बाद change करकर वो बाहर आके जोने Dottie के लिए कुछ flowers लाए थे जोसे बहुत पसंद आते है रेस के साथ जो भी incident हुआ था इसके बारे में Dottie ने उसे बता दिया जो कहता है कि मैं तुम्हें उस डेस में देखना चाहता हो इस बात को ignore करती है जोने बुचा क्या तुम मुझे पर trust करती हो Dottie ने कहा कि नहीं करती है जो कहता है कि ये भी बात सही है इसके बाद इस दोनों अपना डिनर स्टार्ट करते है Dottie पुछती कि तुम मेरी मदर को कैसे मारोगे जोने कहा कि डिनर के वक्त हमें इन सब चीजों को लेकर बात नहीं करने चाहिए Dottie कहती है मैं मेरी फैमिली में सिर्फ अपने ब्रदर से ही प्यार करती हूँ जब मदर और फादर का डिवास हुआ था तो उसने मुझे बहुत सपोर्ट किया था एक रात वो मेरे पास आकर सो गया था और उस रात के वारे में हमने कभी भी बात नहीं किया जो इन सब बातों को स्टॉप करता है और कहता है जाओ और जाकर वो ड्रेस पहन कर आओ वो रूम में जा रही थी तूसे उसने उसके सामने ड्रेस पहनने के लिएका इसके बाद उसके साथ इंटिमेट हो जाता है अगली दिन हम देखते है कि क्रिस के पास थाउजन डॉलर्स थै ये सारी में इस उन थाउजन डॉलर्स की वज़े से स्टार्ट हुई थी ये वैसे लेकर वो घोडों की रेस में लगा देता है वो कुछ पैसे कमाना चाता था ताकि अपनी सिस्टर को जो से उचुडा ले ये रेस भी वो हार जाता है जैसे वो बाहर निकला तभी उसके बॉस के आदमी उसका पीछा करने लग गया वो हाँ से भागने की बहुत कुशिश करता है अलग-अलग जगा पर उचुपा पर फाइनली उसे ओठूंडी लेते है उसका बॉस उसके पास आ गया वो उसे कहता है कि लास संडे पर हमारे यहाँ पर पाटी थी तुम आई क्यों नहीं मेरी डॉटर तुमारा वेट कर रही थी बॉस क्रिस के साथ बहुत ही friendly था पर जब वो वहाँ से चला जाता है तो बॉस के आदमी क्रिस को बहुत मारते है ऐसे ही बूरी हालाद में राद में क्रिसगर पर आया सब मिलकर उसका खैल रखते है अगली दिन क्रिस जो से मिलने के लिए आता है उसने पूच्छा तुम मेरी मदर को मारने रहे और मेरी सिस्टर का फायदा उठा रहे हो जो कहता है कि अगर तुम चाहते हो कि यह काम में ना करो तो मैं यहाँ से चला जाओँगा वैसे अभी आज रात में तुम्हारी मदर को मारने वाला था क्रिस कहता है कि तुम कभी भी काम करो पर मेरी सिस्टर को छोड़ दो जो ने कहा कि जब तक मुझे पैसे नहीं मिल जाते तब तक मैं यहां से नहीं जाने वाला अगर तुम्हें काम मुझे नहीं करवाना चाते तो अभी बोल दो पर क्रिस कुछ भी बोलने पाता उसे भी इन पैसों के बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी पूरे दिन क्रिस इंसा बातों के बारे में बहुत सोचता है और राद में उजो के पास आ गया उसे कहता है कि अब यह काम मत करो जो गहता है कि मेरे साथ चलो क्रिस ने जो भी डॉटी के साथ क्या था इस बात को लेकर उसे बहुत ही ज़ादा बुरा लग रहा था वो गहता है कि मुझे अब इन सब चीजों से दूर चले जाना चाहिए जो उसे ज़ादा कुछ बात नहीं करता और क्रिस की मदर जहाबर काम करती थी वही पर उसे ओ लेकर आता है मदर के गाड़ी के पास हो गए और जो ने डिक्की खोली तो मदर की डेट बॉडी उसमें ही थी पेट्रोल की टाइंग से उन्होंने कुछ पेट्रोल बहार निकाल दिया और उसे आग लगा देते है डेट बोडी निकाल कर उन्होंने फ्रेंट सीट पर रख दी थी सबको लगेगा कि एक्सिडेंटल डेट थी अगली दिन क्रीस डॉटी के साथ बात करता है कहता है कि तुम्हें बता है कि सब कुछ क्या चल रहा है अगर मेरे पास कुछ अलग चोईस होती तुम्हें वही करता आज एंसल और शारला ये दोनों वाइफ के लॉयर से मिलने के लिए गए थे वसियत पड़ी जाती है और इस बात से एंसल बहुत ही जादा अपसेट था एंसल उसे मारकर बुशता है कि पॉलिसी की नॉमिनी डॉटी है इसके बारे में तुम्हें किसने बताया था क्रिस ने कहा कि मदर के बॉइफरेंड नै एंसल कहता है कि एक्चॉल में नॉमिनी डॉटी ने तो तुम्हारे मदर का बॉइफरेंड ही था और उसी नहीं ऐसा प्लान किया था सब लोग क्रिस पर बहुत ही ज़ादा घुसा हो जाते हैं जो के बारे में भी क्रिस को मदर के बॉइफरेंड नहीं बताय हुआ था अब उसकी मदर का फ्यूनरल है तो क्रिस को कहता है कि डॉटी को लेकर वहाँ पर बहुत जाना क्रिस ने डॉटी से कहा कि मुझसे बहुत बड़ी गल्दी होगे अब हमें यहाँ से चले जाना चाहिए हम दोने इंग नई सिटी में जाते हैं और वहाँ पर एक नई लाइफ स्टार्ट करेंगे डॉटी कहिए दी कि मुझसे लास्ट टाइम जो से मिलना ऐ क्रिस इस बात से उसे मना करता है तो डॉटी उसके साथ आने के लिए मानती नहीं क्रिस कहता है कि ठीक है तुम एक बार उसे मिλ दो रात में मैं तुम्हे लेने के लिए आऊंगा और मेरे साथ तुम आ जाना इसके बाद फ्यूनरल होता है टॉटी ने सारी सिचुएशन के बारे में जोग को बता दिया था हम फिर जोग को मदर के बॉइफरेंट को पकड़ता हो देख सकते है पैरलल में क्रिस नब ने सेफटी के लिए गन बाई कर ली रात में डिनर के वक जोग घरबरी था शारला कहती कि मुझे पता था कि क्रिस कुछ ना कुछ तो गड़बर करी देगा इस बात से जोग को शारला पर शक चला जाता है वो गहता है कि तुमने ये बात क्यों कही क्या तुम इन सब में इन वॉल थी शारला कहती कि मुझे कुछ पैसे मिलने वाले इडियेट है उसने क्रीज को बाइथा नाम था तो जो को लगता है कि इनस सब के वारे में शार्वा को कुछ ना कुछ तो पता था उसने शारिला से कहा कि अगर तुम्हें पता था की कम कुछ गढ़बर कर सकता है तुमनें हम सब को रोकने के क्यों नहीं कुशिश की इन सब में तुम भी रिस्पॉंसिबल हो क्योंकि तुम्हें भी पैसे मिलने वाले थे मुझे तुम लोग 25,000 डॉलर्स दे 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 और बाकी के पैसे रख ले थे बाकी के पैसे कितने थे पॉलिसी का प्राइस कितना था शार लगेती कि 100, पॉलिसी सिर्फ 50,000 डॉलर्स की थे तो जो इस बात को पकड़ लेता है जो ने कहा कि अगर एक्सिदेंटल डेथ हो जाती है तो पॉलिसी के वैसे डबल हो जाते है और शारला को इस बारे में पता था शारला के मुझे इन सब बातों के बारे में नहीं पता यह सिर्फ मेरे मुझे निकल गया तुम्हारे पास क्या प्रूफ है शारला का जिस आदमी के साथ अफेर चल रहा था वह आदमी रेक्स ही था क्रिस के एक्चुल मदर का बॉइफ्रेंड उन दोनों ने मिलकर यह प्लैन किया था जो ने जब रेक्स को पकड़ा तो शारला और रेक्स की नि ना कर रहा था दूसरा कोई भी इन पैसों को निकाल नी सकता पर जो और रेक्स में इन दोनों में फाइट हो गे इस वज़े से जो ने उसे मार दिया था शारला जो बहरी गुस्सा हो गई थे तो जो उसे बहुत मारता है उसने उसे जबर्दस्दी भी कि जो ने कहा कि हो गया जो गयता है कि चलो अब हम सब डिनर करेंगे मेरे काम के मुझे पूरे पैसे नहीं मिले तो डॉटी अब हमेशा के लिए मेरी हो जाएगी वेसे भी हम दोनों एक दूसरे से प्यार करने लग गया और अब शादी करने वाले इस बात की वज़े से क्रीस बहुत ही फाइनली जो क्रीस को मारी डालने वाला था इस काम में एंसल भी जो को हेल्प कर रहा था इस बात से डॉटी बहुत ही जादा डिस्टब हो जाती है उसने गन लेकर इधर उदर गोली चलाए और सब लोग स्टॉप हो गये वो गुस्से में क्रीस और अपने फादर एंसल को गोली मार देती है उनी की वज़े से यह सब हुआ था उन दोनों ने मिलकर डॉटी का सोधा किया था तो इस वज़े से उसने उनसे बदला लिया फाइनली वो जो से कहती है कि मैं प्रेइन अंट हो इसके बाद उसने टिगर दबा दिया उसने रियलाइस किया था कि जो ने अभी सिर्फ उसका फाइदा उठाया अब सिर्फ शारला बजी थी तो उसे भी हो मार डालेगी पर जब वो जो को मार दिया तब ही मूवी एंड हो जाती है डॉटी जैसी भी थी पर हो स्मार्ट थी और अपना खैल रख सकती थी लोगों ने जिस तरीके से उसे यूज किया यह बाद उसे थोड़ी सी भी अच्छे नहीं लगे और फाइनली अपना बदलाव ले लेती हैं अगर आपको एक्स्प्लेशन अचा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मूवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब क सब्सक्राइब करने मत भूलेगा हम विज मिलेंगे और एक नमों के साथ तब तक लिए थैंक्यों और आप अपने आपका खैल रखिया